करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Aimbase educator में। आज हम लोग एक्सरसाइज 4.4 करने वाले हैं, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। और पहला जो सवाल लिखा हुआ है, कह रहा है निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए और यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात भी करिए। तो चलिए यहाँ पे पहला सम जो है वो देख लीजिए, लिखा हुआ है दो x square minus three x plus five is equal to zero होता है। जैसा कि आपको मालूम है द्विघात समीकरण का जो मानक रूप होता है A x square plus B x plus C is equal to zero के रूप में होता है। सबसे पहले हम लोग इसको उसी से कंपेयर कर देंगे, ए बी सी निकाल देंगे। फिर उसके बाद जो समीकरण का विविक्तिकर निकाला जाता है यानी B square minus four A C होता है, उसे निकाल के देखेंगे। और जब भी किसी द्विघात समीकरण की प्रकृति या तो उसके मूलों के लक्षण की बात की गई हो तो सबसे पहले B square minus four A C निकाल के ये देखा जाता है ये धनात्मक संख्या कोई आ रही या ऋणात्मक आ रही। और अगर ये जीरो से छोटी होती है तो इसका मतलब ये होता है दिए गए द्विघात समीकरण का कोई भी मूल वास्तविक नहीं होता है, यानी उसके मूल काल्पनिक होते हैं, उसे हल नहीं किया जा सकता है। और लेकिन जैसे ही कोई ये धनात्मक संख्या आती है तो इसका मतलब ये निश्चित होता है दिए गए समीकरण के मूल जो हैं वो वास्तविक हैं। और यदि ये पूर्ण वर्ग संख्या आती है तो इसका मतलब वास्तविक भी होते हैं, असमान भी होते हैं और परिमेय भी होते हैं। यहाँ मूलों के लक्षण की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे फोर, देखिए यहाँ पे थ्री स्टेप होते हैं और हम ये लिख करके भी आपको बता रहे हैं, यदि B square minus four A C is equal to zero लिखा है तब तो आपको लिखना है समीकरण के मूल वास्तविक और समान होंगे। जैसे ही B square minus four A C ये जीरो निकलता है तो इसके मतलब दिए गए द्विघात समीकरण के दोनों मूल समान होते हैं। तो ये इसके लक्षण में आप लिखते हैं, ठीक। और यदि यहाँ पे हमने लिखा B square minus four A C छोटा होता है जीरो से तो लिखेंगे समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होते हैं, चाहे लिख दो वास्तविक नहीं हैं, वास्तविक नहीं होते हैं, और चाहे लिख दीजिए काल्पनिक हैं। और यदि B square minus four A C ये बड़, ये बड़ा निकलता है, देखिए यहाँ पे भी गलत लिख गया है, B square minus four A C ये बड़ा लिखा हुआ जबकि इसको हमें छोटा बताना था, तो इसको आप इस तरह से कर दीजिए B square minus four A C छोटा है जीरो से, यानी ये संख्या कोई निश्चित है ऋणात्मक आएगी। अब इसमें लिखना है यदि B square minus four A C zero से बड़ा होता है तो मूल वास्तविक और असमान होते हैं। इस तरह से ये थ्री कंडीशंस यहाँ पे होती हैं। जहाँ पे मूलों की प्रकृति या मूलों के लक्षण पूछे जाएं तो वहाँ पे सबसे पहले आप b square minus four a c निकाल के देखेंगे। अगर ये जीरो है तो इसका मतलब दिए गए समीकरण के मूल वास्तविक हैं और समान भी हैं। इसी तरह से अगर यहाँ पे आपकी ऋणात्मक कोई संख्या आ जाती है तो इसका मतलब दिए गए समीकरण के मूल वास्तविक नहीं हैं। लेकिन यदि ये संख्या b square minus four a c zero से बड़ी आती है, इसका मतलब धनात्मक आती है, तो कहेंगे मूलों के मूल जो हैं समीकरण के वो वास्तविक भी हैं और असमान भी हैं। और अगर कभी b square minus four a c is equal to पूर्ण वर्ग संख्या होती है तो उसमें आपको ये भी लिख देना चाहिए दिए गए समीकरण के मूल वास्तविक हैं, असमान हैं और परिमेय भी हैं। चलिए तो इस वाले समीकरण को सबसे पहले हम यही करके देख लेते हैं। इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है द्विघात समीकरण का, a square a x square plus b x plus c is equal to zero, सबसे पहले उससे हम इसको कंपेयर करके देख लेते हैं। तो हमने लिखा दिए गए समीकरण को a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करने पर, और यहाँ पे ए बराबर हो जाता है दो और b square b is equal to minus का थ्री और सी का मतलब जो कांस्टेंट टर्म होता है वही माना जाता है। अब देखिए इसका हम लोग विविक्तिकर निकालेंगे और ये d होता है और इसका मतलब ये b square minus four a c होता है। अब b का मतलब यहाँ पे माइनस का थ्री है, इसका स्क्वायर कर दिया, माइनस का फोर तो फार्मूले वाला, ए का मतलब यहाँ पे दो लिख दो, c का मतलब पाँच लिख दो। ये तीन तिहाई नौ हो जाता है, पाँच दूनी दस और दस चक्कू यहाँ पे चालीस हो जाता है माइनस का। इसका मतलब ये माइनस का इकतीस बचता है। जैसे ही माइनस का बचा है इसका मतलब मूलों के लक्षण में आपको क्या बताना है, दिए गए समीकरण के मूल वास्तविक ही नहीं है। जब वास्तविक नहीं है तो उसको हल करने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसका हल ही नहीं है। चूँकि d is lesser than zero, इसलिए दिए गए समीकरण के मूल वास्तविक नहीं हैं और यही आपका आंसर हो जाता है। अब देखिए यही पहला सवाल है और उसका सेकेंड पार्ट है आपका three x square minus four under root three x plus four is equal to zero लिखा हुआ है। तो सबसे पहले इसको हम फिर एक बार x square plus b x plus c से तुलना अगर कर लेंगे तो हमने लिखा इसलिए a is equal to three है और b is equal to minus का फोर अंडर रूट थ्री हो जाएगा और c is equal to होगा फोर। अब देखिए विविक्तकर इसका कितना हुआ भाई, विविक्तिकर निकालेंगे, d is equal to b square minus four a c, और ये देखिए b का मतलब है माइनस का फोर अंडर रूट थ्री, तो इसका हमने स्क्वायर कह दिया, माइनस का फोर, ए का मतलब यहाँ पे तीन है और c का मतलब चार है। यहाँ देखिए चार चक्कू ये सोलह हो जाएगा, अंडर रूट जो तीन है वो नाइन हो जाएगा, नाइन का जो है रूट थ्री निकलेगा। इस तीन को सोलह से करेंगे तो सोलह तिहाई ये अड़तालीस हो जाएगा। इसी तरह से जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी अड़तालीस हो जाएगा, ये दोनों निकल के जीरो आ जाएंगे। तो हमने लिखा because d is equal to zero है, इसलिए समीकरण के मूल वास्तविक और समान होंगे। दोनों मूल एक बराबर भी निकलने हैं क्योंकि b square minus four a c बराबर जीरो हो गया है। अब समीकरण को हम लोगों को हल करना है। सवाल कह रहा था अगर मूल वास्तविक है तो उसको हल भी करिए। अब भाई इसको कैसे करना है ये आपकी जिम्मेदारी है, तो इसका मतलब हम सूत्र द्वारा इसको हल कर देते हैं। सूत्र द्वारा हल, और ये श्रीधराचार्य सूत्र कहिए तो इसका मतलब x बराबर क्या होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c और अपान टू ए होता है। देखिए b माइनस का होता है और यहाँ पे b कैसा है, माइनस का फोर अंडर रूट थ्री दिया हुआ है। चलो यही वाला ब्रैकेट लगा देते, इसकी ज़रूरत नहीं थी। तो माइनस का b plus minus under root b square आप निकाल चुके हैं, ये जीरो है। टू ए का मतलब यहाँ पे आपने थ्री निकाला है वही रख दिया है, बाहर निकालेंगे चार अंडर रूट तीन आएगा और बटे में दो गुणे तीन रह जाएगा, जीरो से कोई मतलब नहीं है। यहाँ से टू से जब फोर को आप डिवाइड करेंगे two under root three upon three रह जाएगा। तो इसमें सिर्फ आंसर लिख दीजिए, अतः दिए गए द्विघात समीकरण के मूल दो अंडर रूट तीन और बटे तीन, और एक बार फिर इसी को हम लोग लिख देते हैं और लिख दिया ये है। इस तरह से आंसर हो जाता है और सम नंबर जो पहले का सेकंड था वो कंप्लीट हो जाता है। हाँ तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग जो इसका सवाल नंबर दो है उसको करके देखेंगे। और देखिए सवाल नंबर दो में लिखा है, निम्नलिखित प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात करिए जिसके दो बराबर मूल हों, यानी मूल दोनों समान है तो k का मान आपको बताना है। तो चलिए हम लोग करके इसको देखते हैं। और पहला सवाल लिखा हुआ है two x square plus k x plus three is equal to zero लिखा हुआ है। अब इसको फिर द्विघात समीकरण का जो मानक रूप होता है उससे हम लोग कंपेयर करके देखते हैं, तो ए के बराबर कितना होगा दो, बी के बराबर कितना होगा के, और सी इज इक्वल टू कितना होगा ये थ्री होगा। अब हम लोग फिर इसका विविक्तिकर निकाल के देखते हैं, और विविक्तिकर इसलिए निकालते हैं क्योंकि यहाँ पे दोनों मूल समान है, इसका मतलब b square minus four a c is equal to zero ही होगा, ये निश्चित है। तो हमने ये ऐसे करके लिख दिया है यहाँ पे। अब लिखेंगे चूक मूल समान है, अब d is equal to हमने जीरो जो लिखा है उसकी वजह क्या है, क्योंकि सवाल ने कह रखा है आपसे दोनों मूल समान है, इसीलिए विविक्तिकर d is equal to हमने जीरो लिख दिया। अब देखिए विविक्तिकर इसका होता क्या है, बी स्क्वायर माइनस फोर, ए का मतलब टू है और सी का मतलब थ्री है, इज इक्वल टू जीरो हो गया है। अब देखिए यहाँ पे आ जाएगा के स्क्वायर माइनस चार दूनी आठ और आठ तिहाई चौबीस हो जाता है और बराबर जीरो लिख दीजिए। एक बार फिर के स्क्वायर बराबर चौबीस लिख दीजिए, इसका मतलब के का जो स्क्वायर हटाएंगे तो चौबीस के ऊपर अंडर रूट चढ़ा देंगे, और जैसे ही चौबीस का आपको रूट निकालना पड़ेगा, वर्गमूल निकालना पड़ेगा, तो आपको मालूम है इसका वर्गमूल भाई कितना होता है, आठ तिहाई चौबीस होता है, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ऐसे आप इसको लिख सकते थे। यहाँ पे देख लीजिए इसका तो पेयर बन रहा है, तो इसका मतलब जिसका पेयर बन जाता है उससे एक डिजिट बाहर आ जाती है, और जिसका पेयर नहीं बन पाता है वो अंडर रूट के अंदर ही रखा रह जाता है। तो इस पेयर से दो बाहर आ गया, लेकिन जो ये वाला टू और ये वाला थ्री बचा हुआ था इसका पेयर नहीं बना था, इसका मतलब इनको मल्टीप्लाई करके यहीं पे रख दीजिए, यानी टू अंडर रूट सिक्स आया है। आंसर लिख दीजिए, अतः के का मान दो अंडर रूट छः है। बस आपका आंसर हो जाता है। सवाल ने इतना ही पूछा था, आपसे पूछ रहा था के का मान बता दीजिए जिससे कि दोनों मूल जो निकले इस द्विघात समीकरण के वो समान हो, और समान होने की शर्त आपकी ये होती है विविक्तिकर उसमें जीरो होता है, इसीलिए b square minus four a c is equal to हमने जीरो रख लिया था और के की वैल्यू दो अंडर रूट छः निकल के आ गई और सवाल नंबर दूसरे का जो पहला था वो कंप्लीट हो गया है। हाँ तो चलिए स्टूडेंट्स सवाल नंबर दो का एक और पार्ट हम लोग करके देखेंगे। दूसरे पार्ट में लिखा हुआ के एक्स और ब्रैकेट में अंदर अंदर लिखा हुआ एक्स माइनस दो और प्लस छः बराबर जीरो लिखा हुआ। यहाँ पे दिया गया जो समीकरण है द्विघात समीकरण के रूप में है नहीं। पहले हम लोग इसको ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं और जैसे ही ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो इसका मतलब के एक्स से अंदर वाले एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे के एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह से माइनस का टू के एक्स आ जाएगा प्लस छः इज इक्वल टू जीरो हो गया। अब यहाँ पे देख लीजिए दिया ये समीकरण आपका द्विघात समीकरण के रूप में हो गया। फिर इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उससे अगर हम लोग कंपेयर कर लेंगे तो a is equal to निकलेगा k, b is equal to निकलेगा टू के और c is equal to निकलेगा सिक्स। अब देखिए मूल तो समान ही है, लिखेंगे चूँकि मूल समान है इसलिए b square minus four A C यानी डी जो है वो जीरो होगा। अब b है कितना, माइनस का टू के, तो इसका हमने स्क्वायर कर दिया, माइनस का फोर, ए का मतलब यहाँ पे के है और सी का मतलब यहाँ पे छः है, इज इक्वल टू हमने जीरो रख दिया, ये चार के स्क्वायर हो जाएगा, माइनस छः चौक चौबीस के हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए दो यहाँ पे टर्म बने हैं, दोनों जगह कॉमन मिल रहा है टू के, तो आप कॉमन ले लीजिए। अच्छा देखिए यहाँ पे छः चौक चौबीस हुआ था, हमने दो ही लिख के छोड़ दिया, गलती से ये छूट गया था। तो यहाँ जब हमने टू के कॉमन ले लिया तो इसका मतलब यहाँ पे कितना बचेगा, अब अब टू के कॉमन नहीं लेना है, अब फोर के कॉमन लेना है। तो फोर के अगर कॉमन ले लिया तो के माइनस का चार छंग चौबीस होता है इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए एक फैक्टर ये है और एक फैक्टर आपको ये मिल गया है द्विघात समीकरण का, तो एक बार तो four k is equal to zero लिख दो, तो k is equal to zero ही लिख दो, क्योंकि जीरो को फोर से अगर आप डिवाइड करेंगे तो इसका मतलब जीरो ही हो जाएगा। अब दूसरा जो फैक्टर लिखा k minus six is equal to zero, तो k is equal to आप लिख लीजिए छः, इसका मतलब ये जो मान आपको निकला है k का, ये वाला आप लिख दीजिए। हमने लिखा आंसर बस लिखना बाकी, अतः k का मान छः होगा। बस ये आंसर आपका हो गया है। सम नंबर दूसरे का जो सेकेंड था वो कंप्लीट हो गया है। हाँ तो स्टूडेंट्स अब इसके बाद में हम लोग सम नंबर थर्ड देखेंगे, तीसरा सवाल देखेंगे और ये वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। और तीसरा सवाल लिखा हुआ है, क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो और उसका क्षेत्रफल 800 वर्ग मीटर हो? यदि हाँ तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करिए। चलिए हम लोग इसको करके देखते हैं। तो सबसे हमने लिखा माना बाग की चौड़ाई बराबर यक्स मीटर लिख देंगे और लंबाई की बात कह रहा था वो दोगुनी होना चाहिए, तो इसका मतलब ये दो यक्स मीटर हो जाएगी। अब देखिए बाग का क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है और बाग का जो क्षेत्रफल है वो 800 वर्ग मीटर है और बाग है आयताकार, इसका मतलब क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो लंबाई गुणे चौड़ाई के बराबर आपको 800 दिया हुआ है। लंबाई है यक्स और चौड़ाई है दो यक्स। देखिए दो गुना थी उसकी लंबाई, या एक बार फिर से चेक करते हैं। सवाल लिखा था जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी है उसका क्षेत्रफल 800 वर्ग मीटर है, बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब जब इसको हम करके देखेंगे तो ये निकलेगा दो x square is equal to आठ सौ। अब यक्स स्क्वायर बराबर कितना बचेगा, ये 400 आ जाएगा। दो से इसको डिवाइड कर देंगे तो यक्स का मान निकालेंगे तो इसका मतलब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो बराबर वाली जो संख्या है उसके ऊपर अंडर रूट चढ़ा देंगे। 400 जो है इसका रूट 20 होता है। अब आपको आंसर लिखना बाकी है। अतः बाग की ये देखिए चौड़ाई है, चौड़ाई हो गई है 20 मीटर, इसलिए लंबाई कितनी होगी, दोगुनी कह रहा था और आपने टू एक्स माना ही है तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे डाल दीजिए और ये 40 मीटर हो जाती है। तो इसका मतलब सवाल कह रहा था क्या ऐसा कोई बाग बनाना पॉसिबल है, तो अब आप लिख दीजिए हाँ, बाग की लंबाई 40 मीटर, चौड़ाई 20 मीटर होगी और यही आपका आंसर हो जाता है। जो सवाल कह रहा था, जिस बाग को बनवाने की बात कह रहा था, तो इसका मतलब उस बाग की लंबाई आपकी 40 मीटर और चौड़ाई उसकी 20 मीटर है। ऐसा बाग बनाना संभव है और इस तरह से सवाल नंबर जो आपका तीन था वो कंप्लीट हो जाता है। हाँ तो स्टूडेंट्स, इसके बाद में आप लोग सवाल नंबर चार करेंगे और इसमें लिखा हुआ है क्या निम्नलिखित स्थिति संभव है, यदि है तो उस उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करिए। और सवाल क्या है, दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल 48 था। बताइए क्या ये स्थिति संभव है या नहीं, ये सवाल आपसे पूछ रहा है। दो मित्रों की आयु का योग कितना है, 20 वर्ष। तो चलिए हम इसको करना शुरू करते हैं और लिखते हैं माना पहले मित्र की आयु और इसको लिखते हैं यक्स वर्ष, इसलिए दूसरे मित्र की आयु कितनी होगी। अब देखो दोनों की आयु का योग दिया है, इसका मतलब एक की आयु जो है उसमें से हम लोग घटा के ही मानेंगे, तो इसका मतलब इसकी आयु हो गई है 20 माइनस यक्स वर्ष। अब देखिए लिखिए आप प्रश्नानुसार, सवाल कह रहा है इन दोनों की आयु का गुणनफल जो है वो 48 है, तो इसका मतलब यक्स और 20 माइनस यक्स का अगर आप गुणनफल करेंगे तो ये 48 होगा। ब्रैकेट को खोलेंगे, 20 यक्स माइनस का x square is equal to वही 48 लिख देंगे, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स और माइनस फोर्टी एट इसको ट्रांसफ़र करके हम लोग जो है लेफ्ट साइड में ले आए हैं, इसलिए प्लस जो था वो माइनस में चेंज हो गया है। अब यहाँ पे हम सभी के निशान बदल देते हैं और ये निशान बदलने की वजह ये है कि जो एक्स स्क्वायर है उसे हमने प्लस का चाहा था और अगर पूरी लाइन के निशान बदल देते हो तो सवाल पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसीलिए यहाँ पे प्लस हो गया तो यहाँ प्लस था माइनस हो गया, यहाँ माइनस था तो वो भी प्लस हो गया। अब सवाल कह रहा था क्या बताइए ये स्थिति संभव है कि दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष हो और उनकी आयु का गुणनफल जो है 48 साल हो? तो अगर संभव है तो सबसे पहले तो ये कर लीजिए B square minus four A C यानी जो विविक्तिकर होता है वो आप निकाल के देख लीजिए। अगर ये धनात्मक आता है तो इसका मतलब संभव है और अगर ये ऋणात्मक आता है तो इसका मतलब ये स्थिति आपकी संभव नहीं होगी। तो चलिए हम यही करते हैं। सबसे पहले इसको कंपेयर करेंगे, A x square plus B x plus C यानी जो द्विघात समीकरण का मानक रूप होता है उससे तुलना करने पर, और यहाँ ए बराबर कितना होगा एक और बी बराबर कितना होगा माइनस का बीस और सी बराबर कितना होगा ये अड़तालीस ही होगा। तो अब विविक्तिकर हम लोग निकालते हैं इसका, यानी डी निकालेंगे और ये बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी होगा, बी का मतलब है माइनस का बीस और इसका स्क्वायर कर देंगे माइनस का फोर, ए का मतलब एक और सी का मतलब ये अड़तालीस हो जाता है और बीस विषय में ये होता है चार सौ माइनस चार अट्ठी बत्तीस होता है, चार चक्कू सोलह और तीन यहाँ पे उन्नीस हो जाएगा, एक सौ बानवे होगा। और देखिए यहाँ पे B square minus four A C एक बार चेक भी कर लेते हैं, बी इतना है, चलिए तो चार सौ हो गया और अड़तालीस को अगर हमने मल्टीप्लाई कर दिया चार अट्ठी बत्तीस होता है और चार चक्कू सोलह और तीन उन्नीस होता है। इसका मतलब यहाँ से दहाई लो दस, दस से दो जाएगा तो आठ बचेगा, यहाँ नौ रह जाएगा, नौ से नौ जाएगा जीरो रह जाएगा, यहाँ रहा है तीन, तीन से एक गया तो दो बचा। और इस तरह से अगर विविक्तिकर 208 आया है तो ये स्थिति संभव है, बिल्कुल पॉसिबल है यानी। अब इसको हम लोग एक बार सवाल को चेक करते हैं, क्या यही सवाल पूछ रहा था या तो इसमें कुछ और था।
सवाल लिखा हुआ है, दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है। अच्छा, सवाल गलत हो गया है पूरा। चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल 48 वर्ष था। सवाल ये पूछ रहा था। देखिए सवाल जो कह रहा था कि दोनों की जो आयु है उनके चार वर्ष पूर्व की जो आयु है उनका गुणनफल 48 था। चलिए हम लोग ये करके देख लेते हैं। इससे पहले जो हम लोगों ने किया था सवाल वो बिल्कुल एकदम सही लगा हुआ है। अगर सवाल इस तरह से लिखा होता, दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है और उनकी आयु का गुणनफल 48 वर्ष है, तो बताइए क्या यह स्थिति संभव है? तो इससे पहले जो हम लोगों ने निकाल के रखा था उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल वो संभव है। लेकिन सवाल जो लिखा हुआ था वो ये कहता था अब कि इनकी चार वर्ष पूर्व की जो आयु थी उनका गुणनफल 48 वर्ष है। तो देखिए चार वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु कितनी थी भाई? तो चार वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु रही होगी x माइनस चार वर्ष। और इसी तरह चार वर्ष पूर्व दूसरे मित्र की आयु कितनी थी? देखिए 20 माइनस एक्स लिखा हुआ था, इसमें से चार और घटा दीजिए तो इसका मतलब ये 16 माइनस एक्स वर्ष हो जाएगी। अब लिखते हैं प्रश्नानुसार एक्स माइनस चार ये वाला और 16 माइनस एक्स ये वाला, इन दोनों की गुणा करके रखते हैं और ये 48 बनता है। एक्स से गुणा करेंगे तो 16 एक्स आ जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर। अब चार से गुणा करेंगे तो ये चौंसठ हो जाएगा, चार छंग चौबीस और चार इक्कन चार दो छः होता है, ठीक, प्लस का ये चार एक्स हो जाएगा is equal to forty eight ही आ जाएगा। अब देखिए ये माइनस का एक्स स्क्वायर हुआ, चार एक्स ये वाला, सोलह ये वाला, इसका मतलब ये बीस एक्स हो जाता है। चौंसठ ए वाला इधर लिखा हुआ है, फोर्टी एट वो भी इधर ही ले आइए और बराबर के बाद में जीरो कर दीजिए। माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का बीस एक्स और माइनस का चार और आठ जोड़ेंगे, आठ चार बारह का दो हो जाएगा, चार ये वाला और छः वाला दस, एक हासिल वाला ग्यारह हो जाएगा। निशान हमें बदलना है इसका, ये प्लस का एक सौ बारह हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखिए ये x square plus b x plus c से ए बराबर कितना होगा एक, बी बराबर कितना होगा माइनस का बीस और सी बराबर कितना होगा एक सौ बारह हो जाएगा। अब इसका हम विविक्त कर निकाल के देखेंगे तो कितना निकलेगा, देख लीजिए विविक्तिकर जो है डी निकालेंगे और ये होगा B square minus four A C. और अब सवाल को हम यहाँ पे करेंगे और बी का मतलब है माइनस का बीस और इसका स्क्वायर कर देंगे हम लोग, तो बीस का स्क्वायर माइनस का फोर, ए का मतलब देखो यहाँ पे लिखा है एक और सी का मतलब लिखा है एक सौ बारह, तो ये बीस बीस ही हम चार सौ हो जाएगा, माइनस का चार से इससे जब गुणा करके हम लोग लिख देंगे, चार दूनी आठ होता है, चार इक्कन चार होगा और चार इक्कन चार होगा। ये चार सौ जो है प्लस का है, चार सौ अड़तालीस माइनस का है, इसका मतलब अड़तालीस ही माइनस का बचेगा। अब हम लिखेंगे चूँकि डी जो है वो छोटा है जीरो से, अतः ये लिख दीजिए दी गई स्थिति संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे डी जो है वो ऋणात्मक आ गया है, जीरो से छोटा आ गया है, तो इसका मतलब दी गई जो स्थिति सवाल कह रहा है वो वाली संभव नहीं है कि दो मित्रों की आयु जो है उनका योग हो बीस वर्ष और चार वर्ष पूर्व की आयु का गुणनफल अड़तालीस वर्ष रहा हो, ऐसा संभव नहीं हो सकता है। हाँ, तो इस अभ्यास का अब हम लोग लास्ट सम करके देखेंगे और ये क्वेश्चन नंबर है फाइव, पांचवा सवाल है और बुक जो है अपनी वो एनसीईआरटी की है। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है क्या परिमाप 80 मीटर और क्षेत्रफल 400 वर्ग मीटर के एक पार्क को बनाना संभव है? यदि हाँ तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करिए। अब देखिए जो पार्क हम लोगों को बनाना है, आयताकार बनाना है या वर्गाकार बनाना है, ये इसमें क्लियर नहीं है, लेकिन जो सवाल कह रहा है कहता है उसकी लंबाई और चौड़ाई बताइए। तो अगर लंबाई और चौड़ाई पूछ रहा तो इसका मतलब लंबाई और चौड़ाई अलग-अलग आयताकार क्षेत्र में ही होती है। तो हम लोग इसको ये मान के चलते हैं कि ये सवाल आयताकार क्षेत्रफल की बात कर रहा है। तो कहता है इसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करिए, उसका परिमाप 80 मीटर है और क्षेत्रफल 400 वर्ग मीटर है। तो चलिए करके देखते हैं। हमने लिखा माना पार्क की चौड़ाई बराबर है यक्स मीटर और देखिए पार्क का जो परिमाप है वो 80 मीटर है। पार्क का परिमाप जो है वो है 80 मीटर और परिमाप का मतलब होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई, ब्रैकेट में रखा होता है।
इस तरह से। तो हमने दो लिख दिया और लंबाई तो मालूम नहीं है तो ऐसे ही लिखे रखिए, चौड़ाई यक्स मालूम है लिख दीजिए और बराबर अस्सी हो गया। तो लंबाई प्लस यक्स के बराबर कितना हुआ, दो से अगर इसको भाग दे देंगे तो ये चालीस आ जाएगा। तो इसका मतलब लंबाई कितनी हुई चालीस और यक्स इधर लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। चालीस माइनस यक्स करते हैं तो लंबाई उतनी बच जाएगी। अब देखिए पार्क का क्षेत्रफल कितना है, पार्क का क्षेत्रफल है, पार्क का क्षेत्रफल कितना है भाई, ये है 400 वर्ग मीटर और ये है पार्क का क्षेत्रफल 400 वर्ग मीटर। और पार्क का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। तो वही हमने लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर 400 लिख दिया। अब लंबाई आपकी कितनी है देखिए 40 माइनस का यक्स है और चौड़ाई कितनी है वो आपने यक्स ही मानी थी, तो इसका मतलब हम 400 इसको ऐसे ही रख देते हैं। ब्रैकेट खोलेंगे तो लिखेंगे चालीस यक्स माइनस यक्स स्क्वायर बराबर 400। अब माइनस का यक्स स्क्वायर प्लस चालीस यक्स और माइनस का 400 बराबर जीरो हो जाता है। अब अगर इसका हम निशान चेंज करना चाहें तो इसका मतलब इस तरह से हम इसको कर सकते थे। माइनस था प्लस कर दिया, प्लस था इसको माइनस कर दिया, ये वाला माइनस इसको भी प्लस कर दिया। अब देखिए 400 के दो टुकड़े करने हैं जिनको जोड़ने या घटाने के ऊपर 40 बनता हो, तो इसका मतलब ये बीस बिसयम 400 होता है और जिसको आप गुणा करेंगे तो प्लस का ये 400 ही बनेगा जाके और जोड़ेंगे तो माइनस का ही 40 बनेगा। यहाँ देखिए दो दो का जो टर्म बन गया है इसमें हम लोग अगर कॉमन ले लें तो यक्स कॉमन ले लिया तो यक्स माइनस बीस बचा, यहाँ पे अगर 20 कॉमन ले लिया तो यहाँ पे भी यक्स माइनस बीस ही बचेगा, बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखिए हम लोग यहाँ पे इसको करके देखते हैं। अब देखिए यक्स माइनस बीस, ये वाले दोनों ब्रैकेट एक जैसे बन गए, कॉमन ले लिए, इसका पहले यक्स लिखा था, इसका पहले जो है माइनस का एक्स लिखा हुआ, उनको एक दूसरे ब्रैकेट में बंद कर देते हैं, इज इक्वल टू जीरो लिख दिया है। अब आपको फैक्टर मिल गए हैं, इसके बराबर अगर आपने जीरो रख दिया तो आपको मूल मिल जाएंगे, तो यक्स बराबर कितना हुआ, बीस हुआ। इसी तरह से यक्स माइनस बीस बराबर जीरो, तो यक्स बराबर बीस हो गया। इसका मतलब लंबाई और वो उसकी जो चौड़ाई है आपने निकाल के देख ली है, बीस मीटर हो गई। हमने लिखा आता पार्क की चौड़ाई बराबर 20 मीटर है और लंबाई कितनी हो जाएगी ज़रा देख लीजिए। लंबाई आपने निकाली थी 40 माइनस यक्स थी, तो 40 माइनस यक्स की वैल्यू आई है 20, वो घटा के देखेंगे तो ये भी 20 मीटर आई। तो इसका मतलब लंबाई और चौड़ाई दोनों समान है। इसका मतलब वर्गाकार पार्क जो है बनाना पॉसिबल है, लेकिन ये आयताकार नहीं हो सकता है। तो हम लिखेंगे अतः वर्गाकार पार्क बनाना संभव है और यही आपका आंसर हो जाता है। और इस सम के साथ में ही आज की एक्सरसाइज जो है वो भी पूरी हो गई है। और एक्सरसाइज के साथ साथ जो चैप्टर नंबर हमारा चौथा चल रहा था द्विघात समीकरण, वो भी आज पूरा हो जाता। और इसी के साथ में आज की हमारी एक्सरसाइज 4.4 कंप्लीट हो जाती है और एक्सरसाइज के साथ साथ हमारा चैप्टर नंबर जो 4 था वो भी कंप्लीट हो गया है। और आज का हमारा प्रयास आप लोगों को कैसा लगा है, अगर प्लीज़ ये अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करें।